अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। Fruitful Tech में आपको खुशामदीद कहता हूँ। ये बोस्टन का टर्बो 3000 hair dryer है, आज रिपेयर होने के लिए आया है। ये 2000 वाट का है, मेड इन इटली। तो अभी इसको खोलते हैं, चेक करते हैं कि इसको क्या प्रॉब्लम है। कस्टमर ने बताया बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है जब इसको लगाते हैं प्लग में। तो अभी खोलते हैं, इसको चेक करते हैं। मैंने इसको सीरीज़ बोर्ड में लगाया, लेकिन ये कुछ भी ना लाइट ऑन कर रहा है ना कुछ। तो अभी इसको खोलते हैं। इसके फिलिप्स के स्क्रू हैं, दो स्क्रू लगे हुए हैं। तो पहले इनको खोलते हैं और फिर चेक करते हैं, इसकी वायर को चेक करते हैं, फिर इसके बटन को चेक करते हैं और इसमें थर्मोस्टेट वगैरह या थर्मोकपल रजिस्टर लगा होता है उसको भी चेक कर लेते हैं कि उसमें ना कोई इशू है। दोनों स्क्रू को साइड पे कर लेते हैं। तो अभी यहाँ पे इसका कोई एक आधा क्लिप ही होगा। फ्लैपर से यहाँ से इसको यहाँ से खोलते हैं। इसको यहाँ पे तो शॉर्ट सर्किट हुआ है I think. इसकी किट में चेक करते हैं, इसकी किट को खोल के कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आई है। इसकी वायर के स्क्रू खोल लेते हैं, ये दोनों स्क्रू खोल लेते हैं और इसके बाद देखते हैं कि I think यहाँ पे वायर ही ब्लास्ट किया है ज़्यादा। ये तो इसका लगा हुआ है कनेक्टर, इस पर एक लगा हुआ है और इसको पहले वायर को चेक कर लेते हैं, वायर का क्या इशू है। वायर का इशू तो नहीं है कहीं यहाँ पे शॉर्ट सर्किट होने की वजह से कहीं वायर ना क्रैक कर गई हो या वायर ना कहीं अंदर से वायर दरमियान में से जल गई। इसके दरमियान में एक जोड़ भी आ रहा है तो कहीं वहाँ से ना डैमेज हो गई हो। वायर को भी कंफर्म कर लेते हैं और फिर हम इसको चेक करते हैं कि यहाँ पे सीरीज से इसको ऑन करके देखेंगे डायरेक्ट वायर के साथ ये क्या रिस्पॉन्स दे रहा है, चलता है कि नहीं चलता। तो वायर को सबसे पहले मैं यहाँ से इसको जोड़ लेता हूँ और इस शू को मैं लगाता हूँ सीरीज़ लैंप के अंदर। ये लाइट ऑन हो रही है, इसका मतलब बल्ब ऑन हो रहा है, इसका मतलब वायर बिल्कुल ठीक है। ये जोड़ वगैरह जो लगा हुआ है ये भी बिल्कुल ठीक है। अभी हम इसके अंदर रखते हैं, इसको चेक करते हैं यहाँ से कि यहाँ पे इस पर क्या प्रॉब्लम आई है। अभी मैं ब्रश से इसको साफ़ भी कर लेता हूँ ज़रा, क्योंकि ये ब्लास्ट होने से काफ़ी वो ब्लैक सा कार्बन आ गया इसके ऊपर। इससे सही वाज़ेह हो जाएगा कि कहाँ पे मसला आ रहा है। ये लग रहा है कि यहाँ से एक इसका सोल्डर जो है ना वो उतर गया है। ये जो कॉपर लगा होता है इसके ऊपर, वो चीज़ ख़त्म हो गया है। अभी इसको मैं सीरीज़ लैम्प के ज़रिए ना करंट देकर देखता हूँ कि क्या रिस्पॉन्स देता है ये। मैं सीरीज़ की वायर को लगाता हूँ बोर्ड में और इसको चेक कर लेते हैं पहले। ये लाइट ऑन हो रही है। अब यहाँ से यहाँ पे और यहाँ पे करंट दे के देखते हैं। I think button बंद है, इसको ऑन किया यहाँ से और इसको करंट देते हैं तो लाइट ऑन हो रही है, इसका मतलब है कि यहाँ पे ही इसमें प्रॉब्लम है। तो इसका जो सोल्डर पॉइंट है ना, इसको हम दोबारा रीसोल्ड करते हैं। ये वैसे स्पार्क होने से शायद ब्लास्ट कर गया और ये अलग हो गया है इससे ना। तो मैं यहाँ से एक वायर को यहाँ तक एक अटैच कर देता हूँ जिससे ये मजबूत से जुड़ सकता है। वैसे मैं इधर भी जोड़ सकता हूँ, लेकिन ये इसमें यह है कि यहाँ से ना ये सारा एरिया ख़त्म हो गया है, कॉपर इसका यहाँ से ख़त्म हो चुका है, नीचे से प्लास्टिक नज़र आ रहा है। तो अभी मैं जस्ट यहाँ से यहाँ तक एक डायरेक्ट जोड़ने की कोशिश करता हूँ ताकि ये मजबूत जुड़ जाए वहाँ से। तो अभी मैं यहाँ पे सोल्डर को ऑन कर लेता हूँ। सोल्डरिंग स्टेशन मैंने ऑन कर लिया और 480 डिग्री पे मैं इसको रख लेता हूँ ताकि जल्दी ये गर्म हो जाए। जब तक वो गर्म हो रहा है मैं उतनी देर इस जगह की भी सफाई कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे भी ये कार्बन सी आ गई है, मैंने तो ये काफ़ी डस्ट सी जमा हुई है। यहाँ पे फ़ैन चलता है तो वो डस्ट पीछे से हवा को एयर खींचता है और आगे फिर थ्रो करता है, तो इस वजह से ना यहाँ पे वो जो इर्द गिर्द की मट्टी होती है वो भी ये खींच लेती है। तो ये बस मुनासिब सामने साफ़ करना है, ये साफ़ हो गया थोड़ा। तो अभी मैं यहाँ पे ये सोल्डरिंग वायर रख लेता हूँ, पेस्ट, और इस पॉइंट को पहले हम थोड़ी सी पेस्ट लगाकर इस तरह इधर थोड़ी पेस्ट लगाते हैं और थोड़ी पेस्ट इधर लगाते हैं और सोल्डर से इसको, ताकि ये थोड़ा बहुत साफ़ हो जाए और सोल्डर होने में इसको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो अभी हम ये छोटी सी कॉपर की वायर है जो मैंने इस जगह पर लगानी है, ये वाली मैंने वायर लिया है। इस वायर को मैंने इसके साथ यहाँ पे जोड़ूंगा इस तरह करके सोल्डरिंग के साथ। मैं अभी ये छोटा स्टैंड ले लेता हूँ, यहाँ पे रख कर इसको सोल्डर करते हैं।
वो उसके बस वही प्रॉब्लम है, क्या कहते हैं,
ये मैंने लिया सोल्डर आयरन से, ये मैं इसके ऊपर कर लेता हूँ। थोड़ी पेस्ट लगा लेते हैं इस वायर के ऊपर भी।
चेंज होगा क्योंकि थोड़ा सा हटके लगा हुआ है और वहाँ पर प्रॉब्लम जो है ना कारकर्दगी की रहती है प्रॉब्लम। तो अभी थोड़ी सी मेहनत करके तलाश करना पड़ेगा, थोड़ा टाइम लगेगा ताकि वो करीब करीब ऊपर का भी चांस है, तो रात का उम्मीद है कि होता तो।
जी। तो इस वायर को सोल्डर करने के बाद अब हम इस वायर को इसके साथ अटैच करते हैं। ये सबसे पहले इस पॉइंट के ऊपर मैं लगाता हूँ। इस तरह की चीज़ों को एक हाथ से पकड़ना भी थोड़ा मुश्किल होता है। मैं इस सोल्डर को यहाँ से थोड़ा इसको मेल्ट कर लेता हूँ और इस वायर को इसके साथ जोड़ते हैं। इसको दोबारा इसके साथ काफ़ी थोड़ा मजबूत तरीके से जोड़ेंगे। तो यहाँ रखता हूँ।
कोशिश किया करें इसके साथ कोई, जब दूसरा टांका मैं भी लगाऊंगा तो ट्वीज़र का इस्तेमाल करूंगा, क्योंकि वरना ये काफ़ी गर्म हो जाता है, जिसकी वजह से फिर हाथ वगैरह जलने का, हाथ जलता है, पकड़ने में मुश्किल हो जाती है फिर। तो हमने अभी सोल्ड कर लिया इसको इसके पॉइंट के साथ। अभी ये इसको हम सीरीज़ लैम्प के साथ एक दफ़ा करंट देकर दोबारा देखते हैं कि ये बिल्कुल ठीक सोल्ड हुआ है कि नहीं। करंट देने से हमें आइडिया हो जाएगा ताकि वायर्स लगा के दोबारा मुझे खोलना ना पड़े इसको। तो अभी सीरीज़ लैम्प ऑन किया और इसको मैं यहाँ से एक तार इधर लगाई, ये बल्ब रोशन हो रहा है, इसका मतलब ये ठीक से जोड़ आ गया। एक दफ़ा दोबारा भी मैं सोल्डर के ये पॉइंट्स को चेक कर लेता हूँ मजबूती से कि लग गए हैं कि नहीं लगे। बिल्कुल ठीक जुड़े हुए हैं, लेकिन मैं फिर भी एक एहतियातन इस पर थोड़ी सी पेस्ट लगाकर एक इस साइड से भी इसको जोड़ता हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा गैप आ रहा है, इस गैप को ये मेरे पास सोल्डर छोटी सी बॉल गिरी हुई है वो लगा लेते हैं यहाँ पे। मैं इसको यहाँ पे सोल्डरिंग आयरन रख के मेल्ट करता हूँ कि यही चला जाए उधर। जी तो मैंने इसको दोबारा सोल्ड कर लिया। अभी मैं इसकी दोबारा वायर को पकड़ता हूँ, ये चीज़ें मैं साइड पे रख देता हूँ, इनका काम ख़त्म हो गया। अभी वायर मैंने यहाँ से ट्विस्ट की थी, इसको दोबारा ओपन कर लेता हूँ। अब इस वायर को दोबारा यहाँ पे अटैच करते हैं। बिस्मिल्लाह, इंशाल्लाह अब ये चलेगी। इसका नट लूज़ कर लेता हूँ थोड़ा, इसको लूज़ मैंने कर लिया। अभी इसके अंदर वायर लगाते हैं। वायर लगा के मैं इसे करता हूँ टाइट। ये एक पॉइंट, इस वायर को भी ट्विस्ट कर लेते हैं ताकि इसके वायर जो है ना, ये काफ़ी ज़्यादा वायर्स होती हैं इसके अंदर, वो फिर इधर उधर फैलती नहीं है, साथ वाले पॉइंट पे टच होने का ख़तरा नहीं होता। इसको ट्विस्ट करके कंबाइन कर लेते हैं और इसको अभी टाइट कर लेते हैं। जी तो मैंने इसे इधर टाइट कर लिया। मैं शू के साथ एक दफ़ा इसको सीरीज़ लैंप पर चला कर देख लेता हूँ। ये लाइट ऑन हो रही है, इसका मतलब अभी मैं इसे बंद करता हूँ और फिर इसे प्रॉपरली ऑन कर देता हूँ, जिससे हमें सारा आइडिया हो जाएगा कि ये बिल्कुल ठीक, अभी भी इंशाल्लाह ये बिल्कुल ठीक हो चुका है। अब मैं इसको चलाऊँगा तो ये बिल्कुल ठीक चलेगा। जैसे मुझे इसके पॉइंट जो दोबारा स्क्रू वगैरह लगा देता हूँ इसको।
इसकी यहाँ से हमने वायर उतारी थी, इसको वापस यहाँ लगाते हैं। यहाँ से इसके स्क्रू और ये वायर इधर से ट्विस्ट हुई है। इसका ये वाला पॉइंट क्लिप लगा लेते हैं, केबल क्लिप, ये टाई करके रखता है इसको। पहले मैं इसे रखता हूँ, ये स्क्रू ड्राइवर को चेंज करता हूँ फ्लिप्स की तरफ। ये मैं इसको टाइट करता हूँ, एक स्क्रू, अब ये दूसरा स्क्रू लगा लेते हैं यहाँ पे। तो ये वायर लगा के टाइट हो गई है अब काफ़ी। तो इसका बैक कवर इसके ऊपर दोबारा लगा लेते हैं। वायर्स को अंदर कर लेते हैं यहाँ से, ताकि वो जो इसका बैक कवर है वो इजीली लग सके, इस पर प्रॉब्लम ना करें। यहाँ से ये दो वायर्स को भी थोड़ा साइड पे करना है। अब इसको लगा के देखते हैं, यहाँ दोबारा हमें एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी वायर्स की, यहाँ हो जाएगा जी, थोड़ी सी करनी पड़ेगी। देखें यहाँ पे ये वाला स्क्रू का होल, ये जगह हमें खाली चाहिए, और ये वाली जगह भी, ये तो फिर ठीक है। अभी लगा के देखता हूँ दोबारा यहाँ से ये, और इसको यहाँ से एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं। ये देखें इस वायर को मैं इसके आगे से लेके आता हूँ, एक को इधर एक को इधर, इस तरह। अभी लगाता हूँ जी। तो ये मैंने जोड़ लिया, मैं इसके स्क्रू वापस लगा लेता हूँ। ये वाले स्क्रू टाइट करता हूँ ताकि ये बंद हो जाए। आखिरी दो स्क्रू हैं इसके, इसके बाद मैं इसे डायरेक्ट सीरीज़ में नहीं लगाऊंगा, इसको डायरेक्टली जोड़ूंगा मेन एक्सटेंशन में, और ये इंशाल्लाह ऑन हो जाएगा। ये गया स्क्रू टाइट हो गया इसके अंदर, दो ही स्क्रू थे, बाकी यहाँ पे एक क्लिप लगा हुआ है। मैं इसको बंद करता हूँ यहाँ से। ये 3 पॉइंट है इसके, ये भी अभी मैं इसका शू जोड़ता हूँ जी। तो ये बिल्कुल ठीक हो गया है प्रॉपर। ये भी नॉर्मली हीट, दोनों हीट भी काम कर रही हैं इसकी, और ये हीटर भी, एयर थ्रो भी काम कर रहा है और हीटर भी काम कर रहा है इसका। बिल्कुल ठीक हो गया ये। इसमें एक छोटा सा वही फॉल्ट था, ये देखो तो ये बिल्कुल ठीक हो गया, इसमें जस्ट वायर की स्पार्किंग का ही मसला था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये hair dryer repairing की वीडियो पसंद आई होगी। तो ऐसी मजीद वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि मैं आने वाली मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी नई चीज़ की रिपेयरिंग के साथ या किसी अनबॉक्सिंग के साथ आपसे फिर मिलेंगे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।